जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है अध्याय बारा भक्ति योग श्लोक नौ अधचित्तम समाधातुम नसेक्नोशी मैस्थिरम अभ्यासयोगे नततो मामिच्छाब तुम धनन जया वोम गीताचारे स्टुकृष्ण परमात्मा अर्जुन सहीत हम सभी को भक्ति योग सिखा रहे हैं परमात्मा कहा रहे हैं अर्जुन यदि तुम अपना मन इकाग्र नहीं कर सकते और अपना मन मुझ पर स्तर नहीं कर सकते तो तुम दूसरे तरीके से अभ्यास कर सकते हो यह कैसे संभव होगा तुम धीरे धीरे अपना मन इन सांसारिक वस्तूओं से हटा लो बार-बार मेरे अच्छे गुणों का स्मरण करो बार-बार मेरे दिव्य नामों का जाप करो और मुझे पाने की इच्छा को प्रबल करो इस प्रकार श्रिक्रिष्ण परमात्मा हमें उन्हें प्राप्त करने की एक असान प्रक्रिया बता रहे है इसलिए आए अपनी इंद्रियों को अस्ताई सुखों से दूर करना शुरू करें आईए हम स्रिक्रिष्ण परमात्मा के दिव्य गुनों को बार बार याद करना शुरू करें और आईए बार बार स्रिक्रिष्ण परमात्मा के दिव्य नामों का जब करना शुरू करें और केवल स्रिक्रिष्न परमात्मा को प्राप्त करने की इच्छा बढ़ाना शुरू करें जो सुद्ध आनंद की अवतार है स्रिक्रिष्न परमात्मा के प्रती समर्पन करके अपने जीवन को सार्थक बिनाने का प्रयास करते हुए आईए हम श्रीक्रिष्ण परमात्मा के शब्दों को श्लोक के रूप में दोहराने का प्रयक्न करें श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीक्रिष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 श्रीक्रिष्ण कहते हैं कि मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा श्रीक्रिष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिशेवचनम्तव जिसका अर्थ है क्रिष्ण मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीक्रिष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आए परमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ कर्मों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो परमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याएं हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इन्हें अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीक्रिष्ण को अपना वचन देते हुए आईए हम सभी श्रीक्रिष्ण के सुंदर चहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद कानभव करें यह है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूँगा और आपके बारे में सोचूँगा हमारा दूसरा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने सला दी मैं हमेशा आपका भक्त रहूँगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन, मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूँगा हमारा चौथा वचन हे श्रीमन नारायन, जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पांच हुआ वचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके शब्द मामेकम सरणम रज़ग याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन, मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन अरे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा की है और आशिरवात दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन, आपने सारी मानवता को गीता प्रतान की मैं गीता में आपके दिव्य शब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अप परिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये हैं प्रती दिन श्रीमन नारायन को या वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पूजा है आईए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे श्रीमन नारायन करिशे वचनम तव जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वं श्रीक्रिष्नार्पन्नस्तु जै श्रीमन नारायन अधचित्तम समाधातुम नसेक्नोशी मैस्थिरम अभ्यासयोगे नततो मामिच्छाप्तुम धनन्जया वोम अधचित्तम समाधातुम नसेक्नोशी मैस्थिरम अभ्यासयोगे नततो मामिच्छाप्तुम धनन्जया जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोद हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायनस्त्रम का पाठ करें नारायनस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायनस्त्रम वेबसाइट पर जाएं जो की है www.narayanastram.org और रिजिस्ट्रेशन में अपना नाम और इमेल प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई एमेल पर आपको नारायनस्त्रम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायनस्त्रम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भगतों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायनस्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्नु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन